हाल ही में भारत के ग्यारह नए स्थलों को रामसर स्थलों यानी कि ramsar sites की सूची में शामिल किया गया है। तो इस वीडियो में वर्तमान में भारत में कुल रामसर स्थलों की संख्या कितनी है, साथ ही रामसर साइट से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं पूरी डिटेल्स में कवर किया जाएगा। तो वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिए, इसके बिल्कुल भी ना करें। तो चलिए जान लेते हैं कि वर्तमान में भारत में कुल रामसर साइटों की संख्या यानी कि रामसर स्थलों की संख्या कितनी है। तो ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा, यानी कि 75। वर्तमान में भारत में कुल रामसर स्थलों की संख्या 75 हो गई है। और दोस्तों यह 75 रामसर स्थल भारत के किस किस राज्य में स्थित है और कब इसे रामसर स्थलों की सूची में शामिल किया गया है, पूरी डिटेल्स में जानेंगे। तो आप वीडियो को अंत तक जरूर देखें। 13 अगस्त 2022 को भारत के 11 स्थानों को रामसर sites का दर्जा दिया गया है, जिससे अब भारत में रामसर स्थलों की संख्या 75 हो चुकी है। दोस्तों 13 अगस्त 2022 को ही पर्यावरण मंत्री भूपेंद्र यादव जी घोषणा करते हुए रामसर साइट अंतर्राष्ट्रीय महत्व वाले दलदलों की सूची में भारत के 11 नए स्थलों को शामिल किया गया है, जिसमें से 4 तमिलनाडु राज्य में स्थित है, 3 उड़ीसा राज्य में, 2 जम्मू और कश्मीर में स्थित है, जबकि मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र में एक एक स्थलों को रामसर साइट की सूची में शामिल किया गया है। दोस्तों 75 रामसर स्थलों को हम लोग पूरी डिटेल्स में जानेंगे। उससे पहले हाल ही में 11 नए स्थलों को शामिल किया गया है, वो कौन-कौन से है चलिए जान लेते हैं। तो उड़ीसा राज्य के 3 नए स्थलों को ramsar sites के सूची में शामिल किया गया है, वो कौन-कौन से है? तो तमपारा झील है, हीराकुंड जलाशय है और अंशुपा झील है। जबकि मध्य प्रदेश राज्य का यशवंत सागर को शामिल किया गया है 2022 के रामसर स्थलों की सूची में। वहीं तमिलनाडु राज्य के 4 नए स्थलों को शामिल किया गया है, वो कौन-कौन से है? तो चित्रागुंडी पक्षी अभ्यारण्य, सुचिंद्र थेरूर वेटलैंड कॉम्प्लेक्स, वुडुवुर पक्षी अभ्यारण्य, कांजीरकुलम पक्षी अभ्यारण्य। तमिलनाडु राज्य के 4 नए स्थलों को ramsar sites की सूची में शामिल किया गया है, जबकि महाराष्ट्र राज्य का ठाणे क्रीक स्थल को रामसर स्थलों की सूची में शामिल किया गया है। बात की जाए जम्मू कश्मीर राज्य की, तो जम्मू कश्मीर राज्य के 2 नए स्थलों को रामसर स्थलों की सूची में शामिल किया गया है। पहला हाइगम वेटलैंड कंजर्वेशन रिजर्व, दूसरा सालबुग वेटलैंड कंजर्वेशन रिजर्व। एक इंपॉर्टेंट पॉइंट को आप जरूर नोट कर ले कि रामसर क्षेत्र के सतह का क्षेत्रफल वर्तमान में 10,83,322 हेक्टेयर है, जबकि 11 नए स्थलों का कुल क्षेत्र 76,316 है। तो ये पॉइंट को आप जरूर नोट कर ले। दोस्तों 2022 में ही जुलाई महीने में भारत देश के कुल 5 स्थलों को रामसर स्थल के सूची में शामिल किया गया है। वो 5 स्थल कौन-कौन से हैं चलिए जान लेते हैं। इन पांचों में से तमिलनाडु राज्य के ही 3 स्थलों को जोड़ा गया है, करिकिली पक्षी अभ्यारण्य, Pallikaranai marsh reserve forest, Pichavaram mangrove. यह तमिलनाडु राज्य के 3 स्थलों को शामिल किया गया है, जबकि मिजोरम राज्य का पाला आर्द्र भूमि और मध्य प्रदेश का साख्य सागर को शामिल किया गया है। दोस्तों इसके बाद अगस्त महीने में ही 10 नए और स्थलों को शामिल किया गया है। दोस्तों भारत में जुलाई 2022 तक रामसर स्थलों की कुल संख्या उनचास थी। पांच स्थलों को और जोड़कर चौवन हो गई थी। फिर अगस्त 2022 में 10 और नए स्थलों को जोड़ा गया और हाल ही में 13 अगस्त 2022 को 11 नए स्थानों को और जोड़ा गया है रामसर स्थलों की सूची में। इस तरह वर्तमान में अभी भारत में इसकी संख्या बढ़कर 75 हो गई है। पहले से भारत में कुल रामसर स्थलों की संख्या उनचास थी। फिर पांच नए स्थलों को जोड़ा गया और हाल ही में अगस्त महीने में पहले 10 स्थलों को जोड़ा गया और उसके बाद 13 अगस्त 2022 को 11 नए स्थलों को जोड़ा गया। इस तरह भारत में कुल रामसर स्थलों की संख्या 75 हो गई है। तो आप कंफ्यूज बिल्कुल भी ना हो। दोस्तों हाल ही में भारत के 11 नए स्थलों को रामसर स्थलों की सूची में शामिल किया गया है। वो कौन कौन से हैं नाम तो आप लोग जान गए हैं, लेकिन इसके बारे में पूरे डिटेल्स में जाने तो तमपारा झील के बारे में चलिए जान लेते हैं। तमपारा झील गंजम जिले में स्थित उड़ीसा राज्य के सबसे प्रमुख मीठे पानी की झीलों में से एक है। यहाँ की भूमि का क्षेत्र धीरे धीरे वर्षा जल के प्रवाह से भर गया और इसे अंग्रेजों द्वारा टैम्प कहा गया और बाद में स्थानीय लोगों द्वारा इसे तमपारा कहा गया है। वहीं दूसरे रामसर स्थल की बात की जाए तो हीराकुंड जलाशय, ये भी दोस्तों उड़ीसा राज्य में स्थित है और यह उड़ीसा में सबसे बड़ा मिट्टी के बांध हीराकुंड जलाशय ने कई उच्च संरक्षण महत्व सहित पुष्प और जीव प्रजातियों की एक श्रृंखला का समर्थन करने के लिए उन्नीस सौ सत्तावन में काम करना शुरू कर दिया था। वहीं अंशुपा झील की बात की जाए तो अंशुपा झील कटक जिले के बांकी उपमंडल में स्थित उड़ीसा की सबसे बड़ी ताजे पानी की झील है और इसकी प्राकृतिक सुंदरता, जैव विविधता और प्राकृतिक संसाधनों के लिए प्राचीन काल से इसकी प्रसिद्धि है। दोस्तों चौथा रामसर स्थल है यशवंत सागर। यशवंत सागर मध्य प्रदेश के इंदौर क्षेत्र में दो महत्वपूर्ण पक्षी क्षेत्रों में से एक है और साथ ही मध्य प्रदेश के मालवा क्षेत्र में सबसे महत्वपूर्ण पक्षी स्थलों में से एक है। वर्तमान में इसका उपयोग मुख्य रूप से इंदौर शहर में पानी की आपूर्ति के लिए किया जाता है। तो दोस्तों हाल ही में ग्यारह नए स्थलों को शामिल किया गया है रामसर स्थलों की सूची में, तो इनकी क्या क्या विशेषता है तो आप जरूर नोट कर ले पूरे डिटेल्स में। वहीं बात की जाए पांचवें स्थल के बारे में तो चित्रागुंडी पक्षी अभ्यारण्य है। चित्रागुंडी पक्षी अभ्यारण्य जिसे स्थानीय रूप से चित्रागुंडी कनमोली के नाम से जाना जाता है, यह तमिलनाडु के रामनाथपुरम जिले में स्थित है और यह आर्द्रभूमि उन्नीस सौ नवासी से एक संरक्षित क्षेत्र है। तमिलनाडु राज्य का ही सुचिंद्रम थेरूर वेटलैंड कॉम्प्लेक्स, यह सुचिंद्रम थेरूर मनाकुडी कंजर्वेशन रिजर्व का हिस्सा है। इसे एक महत्वपूर्ण पक्षी क्षेत्र घोषित किया गया है। तमिलनाडु राज्य का ही दोस्तों वुडुवूर पक्षी अभ्यारण्य, यह एक बड़ा मानव निर्मित सिंचाई जलाशय और प्रवासी पक्षियों के लिए आश्रय है, क्योंकि यह भोजन, आश्रय और प्रजनन के लिए उपयुक्त वातावरण प्रदान करता है।
कांजीरकुलम पक्षी अभ्यारण्य के बारे में बात की जाए तो यह भारत के तमिलनाडु के मुदुकुलथुर रामनाथपुरम जिले के पास कांजीरकुलम पक्षी अभ्यारण्य उन्नीस सौ नवासी में घोषित एक संरक्षित क्षेत्र है। यह कई प्रवासी बगुले प्रजातियों के लिए घोंसला बनाने के स्थल के रूप में प्रसिद्ध है और यहाँ बगुले बबूल के पेड़ों पर प्रवास करते हैं। दोस्तों, महाराष्ट्र राज्य का ठाणे क्रीक के बारे में बात की जाए तो यह भारत के महाराष्ट्र राज्य में स्थित है। इस क्रीक में ताजे पानी के कई स्रोत हैं, जिनमें उल्हास नदी सबसे बड़ी है। हाईगम आर्द्र भूमि संरक्षण रिजर्व यह दोस्तों जम्मू कश्मीर में स्थित है। हाईगम वेटलैंड झेलम नदी बेसिन के भीतर आता है और स्थानीय समुदायों के लिए बाढ़ अवशोषण बेसिन, जैव विविधता संरक्षण स्थल, पर्यावरण पर्यटन स्थल और आजीविका सुरक्षा के रूप में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है और यह आर्द्र भूमि बारामूला जिले में स्थित है। जम्मू कश्मीर का ही दोस्तों सालबुक वेटलैंड कंजर्वेशन रिजर्व यह केंद्र शासित प्रदेश जम्मू और कश्मीर के श्रीनगर जिले में स्थित है। आर्द्र भूमि के बड़े क्षेत्र सितंबर और मार्च के बीच में यह सूख जाते हैं। तो दोस्तों हाल ही में ग्यारह नए स्थलों को शामिल किया गया है। वे कौन कौन से हैं, इनकी क्या विशेषता है कि इन्हें शामिल किया गया है, पूरे डिटेल्स में आपको कवर करवाया गया है। कुल भारत में पचहत्तर रामसर स्थलों की संख्या है, वो किस किस राज्य में स्थित है और किस वर्ष उन्हें शामिल किया गया है, आगे हम लोग पूरे डिटेल्स में जानेंगे, तो आप वीडियो को अंत तक जरूर देखिए। उससे पहले जान लेते हैं कि रामसर साइट क्या होता है, यानी कि रामसर स्थल क्या है। तो रामसर स्थल वह आर्द्र भूमि या नम भूमि है जिन्हें रामसर कन्वेंशन के तहत अंतर्राष्ट्रीय महत्व दिया जाता है। विश्व भर में आर्द्र भूमि और जलवायु परिवर्तन के महत्व को समझाते हुए यूनेस्को द्वारा 2 फरवरी 1971 में विश्व के आर्द्र भूमि के संरक्षण के लिए एक संधि पर हस्ताक्षर किए गए थे, जो कि वर्ष 1975 में लागू हुआ था। तो दोस्तों रामसर साइट क्या है आप जरूर नोट कर ले। रामसर सम्मेलन का उद्देश्य आर्द्र भूमियों को संरक्षित करना और उनके प्राकृतिक संसाधनों के सतत उपयोग को बढ़ावा देना है, जो वैश्विक जैविक विविधता के संरक्षण के लिए महत्वपूर्ण है। और दोस्तों रामसर कन्वेंशन को आर्द्र भूमि कन्वेंशन के रूप में भी जाना जाता है, तो इस पॉइंट्स को भी आप जरूर नोट कर लें। दोस्तों रामसर स्थल में रामसर शब्द की उत्पत्ति कैसे हुई है? तो रामसर एक नगर का नाम है जो कैस्पियन सागर के तट पर और ईरान देश में स्थित है, वहीं से रामसर शब्द की उत्पत्ति हुई है। दोस्तों रामसर स्थल में आर्द्र भूमि का जिक्र हुआ है, तो चलिए जान लेते हैं कि आर्द्र भूमि यानी कि वेटलैंड का मतलब क्या होता है। तो आर्द्र भूमि जिसे इंग्लिश में वेटलैंड कहा जाता है, एक ऐसा भूभाग होता है जहाँ के परितंत्र का बड़ा हिस्सा स्थायी रूप से या प्रतिवर्ष किसी मौसम में जल से संतृप्त हो या उसमें डूबा रहे। ऐसे क्षेत्रों में जलीय पौधों का बाहुल्य रहता है और ऐसे भूमि को ही आर्द्र भूमि का दर्जा दिया गया है। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है, रामसर कन्वेंशन कब लागू हुआ था?
तो ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। दोस्तों, रामसर कन्वेंशन को वर्ष 1971 में ईरानी शहर रामसर में अपनाया गया था, लेकिन इसे 21 दिसंबर 1975 में लागू किया गया था। दोस्तों, अपनाया गया था 1971 में रामसर कन्वेंशन को, लेकिन इसको पूरी तरह से लागू किया गया था 1975 में। तो आप कंफ्यूज बिल्कुल भी ना हो। शुरुआत में रामसर कन्वेंशन पर हस्ताक्षर करने वाले कुल देशों की संख्या सात थी, लेकिन वर्तमान में यानी कि 2022 में इस कन्वेंशन पर हस्ताक्षर करने वाले कुल देशों की संख्या एक सौ इकहत्तर हो चुकी है। तो इस पॉइंट को भी आप जरूर नोट कर ले। तो रामसर सम्मेलन तीन वर्ष के अंतराल पर सदस्य देशों की बैठकों का आयोजन किया जाता है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, भारत ने रामसर कन्वेंशन को कब अपनाया था, यानी कि कब इस पर हस्ताक्षर कर इसको अपनाया था? तो ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। एक फरवरी वर्ष उन्नीस सौ बिरासी में भारत ने रामसर कन्वेंशन पर हस्ताक्षर कर इसको अपनाया था। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है दोस्तों कि भारत ने रामसर कन्वेंशन को कब अपनाया था, तो आप जरूर नोट कर लें। इससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट जीके को भी जान लेते हैं कि दुनिया की पहली रामसर साइट कहाँ स्थित है। तो ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। दुनिया की पहली रामसर साइट ऑस्ट्रेलिया देश में स्थित है। और दोस्तों इसे कब शामिल किया गया था और उसका नाम क्या है, तो चलिए जान लेते हैं। तो ऑस्ट्रेलिया की कोबोर्ग प्रायद्वीप को पहली रामसर साइट के रूप में जाना जाता है, जिसे वर्ष 1974 में पहचाना गया था, यानी कि इसे 1974 में शामिल किया गया था रामसर स्थलों की सूची में। तो उसका नाम क्या है, तो कोबोर्ग प्रायद्वीप, जो कि ऑस्ट्रेलिया देश में स्थित है। किस देश में स्थित है, क्या उसका नाम है और कब उसे अपनाया गया है, आप तो आप तीनों ही पॉइंट को जरूर नोट कर लें। क्वेश्चन नंबर एट और वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, दुनिया भर में कुल कितनी रामसर साइटें स्थित है? तो ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। दुनिया भर में लगभग 2424 आर्द्र भूमियां यानी कि वेटलैंड है जो रामसर आर्द्र भूमि में शामिल है। दोस्तों एक एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है इस वीडियो में, तो आप वीडियो को स्किप बिल्कुल भी ना करें। क्वेश्चन नंबर नाइन है, सबसे अधिक रामसर स्थल वाला देश कौन सा है? तो ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। रामसर स्थलों की सबसे अधिक संख्या वाला देश यूनाइटेड किंगडम है, जिसमें 175 साइटें हैं। और उसके बाद दूसरे स्थान पर मैक्सिको कंट्री है, जिसमें 142 रामसर साइटें स्थित है। तो आप जरूर नोट कर लिया दोस्तों, वर्तमान में भारत में कुल 75 रामसर साइटों की संख्या हो चुकी है। क्वेश्चन नंबर टेन है, भारत की सबसे पहली रामसर साइट कौन सी है? तो चिल्का झील और केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान, बी और सी दोनों ही करेक्ट हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। उड़ीसा का चिल्का झील और राजस्थान का केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान भारत की पहली आर्द्र भूमि है, जिन्हें रामसर कन्वेंशन के तहत 1 अक्टूबर वर्ष 1981 को भारत में पहली रामसर साइट के रूप में मान्यता दी गई थी। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, तो आप जरूर नोट कर ले। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, भारत का सबसे बड़ा रामसर स्थल कौन सा है? तो ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। भारत का सबसे बड़ा रामसर स्थल सुंदरवन है, जो कि 10,000 वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल में फैला हुआ है। और दोस्तों यह कहाँ स्थित है, यानी कि किस राज्य में? तो यह भारत के पश्चिम बंगाल राज्य में स्थित है, सुंदरवन। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, भारत का सबसे छोटा रामसर स्थल कौन सा है?
तो ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। हिमाचल प्रदेश में स्थित रेणुका वेटलैंड भारत का सबसे छोटा रामसर स्थल है, जो कि 20 हेक्टेयर क्षेत्र में फैला हुआ है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, भारत के किस राज्य में रामसर स्थलों की संख्या सबसे अधिक है? ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। वर्तमान में भारत में तमिलनाडु राज्य में रामसर स्थलों की संख्या सबसे अधिक यानी कि चौदह हो चुकी है। दोस्तों, पहले उत्तर प्रदेश राज्य में सबसे अधिक रामसर स्थलों की संख्या थी, लेकिन वर्तमान में तमिलनाडु राज्य में सबसे अधिक रामसर स्थलों की संख्या दर्ज की गई है। तो आप जरूर नोट कर ले। और वहीं दूसरे स्थान पर दोस्तों उत्तर प्रदेश हो गया है, यहाँ पर कुल दस रामसर स्थलों की संख्या है। चूंकि आर्द्र भूमि से रिलेटेड ये टॉपिक है तो चलिए जान लेते हैं विश्व आर्द्र भूमि दिवस यानी कि वर्ल्ड wetlands डे कब मनाया जाता है। तो ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। वर्ष उन्नीस सौ संतानवे से हर साल पूरे विश्व भर में 2 फरवरी को विश्व वेटलैंड दिवस यानी कि विश्व आर्द्र भूमि दिवस मनाया जाता है। और इस साल यानी कि 2022 में विश्व आर्द्र भूमि दिवस की थीम रखी गई है लोगों और प्रकृति के लिए आर्द्र भूमि कार्रवाई यानी कि wetlands action for people and nature. Next question है, वर्तमान में भारत में कुल रामसर साइटों की संख्या कितनी हो चुकी है? तो ऊपर में ही मैंने आपको बता दिया है, कुल 75 इसकी संख्या हो चुकी है। वर्तमान में भारत में कुल रामसर स्थलों की संख्या 75 हो चुकी है। चलिए जानते हैं उन्हें डिटेल्स में कि यह किस राज्य में है और कब इन्हें शामिल किया गया है, यानी कि कब इसे रामसर स्थलों की सूची में अपनाया गया है। पहला दोस्तों चिल्का झील है जो कि उड़ीसा राज्य में स्थित है और इसे वर्ष उन्नीस सौ इक्यासी में अपनाया गया था। वहीं दूसरा है केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान, यह राजस्थान राज्य में स्थित है और इसे भी वर्ष उन्नीस सौ इक्यासी में रामसर स्थलों की सूची में अपनाया गया था। तीसरा है लोकटक झील जो कि मणिपुर राज्य में स्थित है और इसे वर्ष 1990 में अपनाया गया था। जम्मू कश्मीर राज्य का वुलर झील, इसे भी 1990 में अपनाया गया था। पांचवा है हरिके झील जो कि पंजाब राज्य में स्थित है और इसे भी वर्ष 1990 में अपनाया गया था। राजस्थान राज्य का सांभर झील जिसे 1990 में रामसर स्थलों की सूची में अपनाया गया था। वहीं वर्ष 2002 में कंजरी झील जो कि पंजाब राज्य में स्थित है। आठवां है रोपड़ वेटलैंड जो कि पंजाब राज्य में स्थित है, इसे भी वर्ष 2002 में शामिल किया गया था। कोलेरू झील जो कि आंध्र प्रदेश राज्य में स्थित है, इसे भी वर्ष 2002 में शामिल किया गया था। 2002 में ही दोस्तों असम राज्य का दीपोर बील, पोंग बांध झील जो, जो कि हिमाचल राज्य में स्थित है, इसे भी वर्ष 2002 में शामिल किया गया था। तसो मोरोरी झील जो कि लद्दाख में स्थित है, वर्ष 2002 में रामसर स्थलों की सूची में शामिल किया गया है। वहीं केरल राज्य का अष्टमुडी झील, इसे भी वर्ष 2002 में शामिल किया गया है। केरल राज्य का सस्तम कोटा झील को भी 2002 में शामिल किया गया है। और केरल राज्य का बेम्बनाड कोल आर्द्र भूमि वर्ष 2002 में शामिल किया गया है। मध्य प्रदेश राज्य का भोज वेटलैंड, इसे भी वर्ष 2002 में शामिल किया गया है। वहीं उड़ीसा राज्य का भीतरकनिका मैंग्रोव वर्ष 2002 में शामिल किया गया है। तमिलनाडु राज्य का पॉइंट कैलीमरे वन्य जीव और पक्षी अभ्यारण्य वर्ष 2002 में शामिल किया गया है। वहीं पश्चिम बंगाल राज्य का पूर्व कोलकाता आर्द्रभूमि, जिसे वर्ष 2002 में रामसर स्थलों की सूची में शामिल किया गया है। वर्ष 2005 में हिमाचल प्रदेश के दो वेटलैंड, पहला चंदेर टल और रेणुका वेटलैंड को शामिल किया गया है। दोस्तों, सबसे छोटा वेटलैंड रेणुका वेटलैंड है, जो कि हिमाचल प्रदेश राज्य में स्थित है और इसे वर्ष 2005 में अपनाया गया था। वहीं जम्मू और कश्मीर का होकेरा वेटलैंड, इसे भी 2005 में शामिल किया गया था। जम्मू कश्मीर का सुरिनसर और मानसर झील को भी 2005 में अपनाया गया था। वहीं त्रिपुरा राज्य का रुद्र सागर झील को भी 2005 में ही अपनाया गया था। उत्तर प्रदेश राज्य का ऊपरी गंगा नदी 2005 में शामिल किया गया था रामसर स्थलों की सूची में। वहीं गुजरात राज्य का नाल सरोवर पक्षी अभ्यारण्य 2012 में अपनाया गया था। 2019 में पश्चिम बंगाल राज्य का सुंदरबन डेल्टा क्षेत्र को शामिल किया गया था। और दोस्तों, सुंदरबन डेल्टा क्षेत्र भारत का सबसे बड़ा वेटलैंड है और सबसे छोटा है रेणुका वेटलैंड, जो कि हिमाचल प्रदेश राज्य में स्थित है। तो आप दोनों ही पॉइंट को जरूर नोट कर ले। वर्ष 2019 में ही महाराष्ट्र राज्य का नंदूर मध्यमेश्वर अपनाया गया था। वहीं उत्तर प्रदेश राज्य का नवाबगंज पक्षी अभ्यारण्य को भी वर्ष 2019 में अपनाया गया था। पंजाब राज्य का केशोपुर मियानी कम्युनिटी रिजर्व को वर्ष 2019 में शामिल किया गया था। वहीं पंजाब राज्य का ही ब्यास संरक्षण रिजर्व को भी 2019 में शामिल किया गया था। पंजाब राज्य का नांगल वन्य जीव अभ्यारण्य, सांडी पक्षी अभ्यारण्य जो कि उत्तर प्रदेश राज्य में स्थित है, वर्ष 2019 में इसे शामिल किया गया है। चौंतीसवां है समसपुर पक्षी अभ्यारण्य, उत्तर प्रदेश राज्य में स्थित है, इसे भी वर्ष 2019 में शामिल किया गया है। समन पक्षी अभ्यारण्य ये भी उत्तर प्रदेश राज्य में स्थित है। छत्तीसवां है पार्वती अर्गा पक्षी अभ्यारण्य, ये भी उत्तर प्रदेश राज्य में है, जो कि 2019 में शामिल किया गया था। सरसई नावर झील उत्तर प्रदेश राज्य में स्थित है, वर्ष 2019 में इसे भी शामिल किया गया था। अड़तीसवां है आसन कंजर्वेशन रिजर्व, जो कि उत्तराखंड राज्य में स्थित है, 2020 में इसे शामिल किया गया था रामसर स्थलों की सूची में। वहीं बिहार का काबर ताल 2020 में शामिल किया गया था और महाराष्ट्र का लोनार झील 2020 में शामिल किया गया है। उत्तर प्रदेश राज्य का ही सूर सरोवर झील को भी वर्ष 2020 में शामिल किया गया है। वहीं तसोकर आर्द्रभूमि क्षेत्र जो कि लद्दाख में स्थित है, वर्ष 2020 में शामिल किया गया है। वहीं हरियाणा राज्य का सुल्तानपुर राष्ट्रीय उद्यान को वर्ष 2021 में रामसर स्थलों की सूची में शामिल किया गया है। वर्ष 2021 में ही भीड़वासा वन्य जीव अभ्यारण्य जो कि हरियाणा राज्य में स्थित है और गुजरात राज्य का थोल झील वन्य जीव अभ्यारण्य को भी वर्ष 2021 में शामिल किया गया है।
गुजरात के ही वाधवाना आर्द्रभूमि क्षेत्र को भी वर्ष 2021 में शामिल किया गया है। हैदरपुर वेटलैंड जो कि उत्तर प्रदेश राज्य में स्थित है, इसे वर्ष 2021 में शामिल किया गया है। वहीं बात की जाए दोस्तों इस साल यानी कि 2022 में भारत के किन किन राज्यों से नए स्थलों को रामसर स्थलों की सूची में शामिल किया गया है, तो चलिए जानते हैं। दोस्तों फरवरी माह में ही खिजड़िया पक्षी अभ्यारण्य जो कि गुजरात में स्थित है, फरवरी 2022 में इसे रामसर स्थलों की सूची में शामिल किया गया है। फरवरी माह में ही बखीरा वन्य जीव अभ्यारण्य जो कि उत्तर प्रदेश राज्य में स्थित है, इसे शामिल किया गया है। और दोस्तों जुलाई 2022 में ही भारत के पांच नए और स्थलों को रामसर स्थलों की सूची में शामिल किया गया है, जिनमें तीन तमिलनाडु राज्य से ही संबंधित है। करिकली पक्षी अभ्यारण्य, Pallikaranai marsh reserve forest, Pichavaram mangrove, ये तीनों ही तमिलनाडु राज्य में स्थित है और इन्हें जुलाई 2022 में रामसर स्थलों की सूची में शामिल किया गया है। वहीं मिजोरम राज्य का पाला आर्द्र भूमि, इसे भी दो जुलाई 2022 में शामिल किया गया है और मध्य प्रदेश का साख्य सागर। और दोस्तों अगस्त महीने में ही एक बार 10 और फिर 11 नए स्थलों को शामिल किया गया है, तो चलिए उन्हें भी जान लेते हैं। सतकोसिया रामसर जो कि उड़ीसा राज्य में स्थित है और कर्नाटक राज्य का रंगनाथरिट पक्षी अभ्यारण्य, नंदा झील जो कि गोवा में स्थित है, सिरपुर आर्द्र भूमि जो कि मध्य प्रदेश राज्य में स्थित है, इसे भी 2022 में शामिल किया गया है। कुंथनकुलम पक्षी अभ्यारण्य ये भी तमिलनाडु राज्य का है। तमिलनाडु राज्य का ही दोस्तों मन्नार की खाड़ी 2022 में अपनाया गया है। बेम्बनूर वेटलैंड जो कि तमिलनाडु राज्य में स्थित है, वहीं तमिलनाडु राज्य का ही वेलोर पक्षी अभ्यारण्य, दानथंगल पक्षी अभ्यारण्य जो कि तमिलनाडु राज्य में स्थित है। और इसी के साथ दोस्तों उदय मर्थनपुरम पक्षी अभ्यारण्य ये भी तमिलनाडु राज्य में स्थित है। और दोस्तों हाल ही में 13 अगस्त 2022 को 11 और नए स्थलों को शामिल किया गया है, उनके नाम है तमपारा झील, ये उड़ीसा राज्य में स्थित है, हीराकुंड जलाशय ये भी उड़ीसा राज्य में स्थित है और अंशुपा झील, ये तीनों ही उड़ीसा राज्य में स्थित है। वहीं मध्य प्रदेश का यशवंत सागर, चित्रागुंडी पक्षी अभ्यारण्य ये तमिलनाडु राज्य में स्थित है। सुचिंद्रम थेरूर वेटलैंड कॉम्प्लेक्स ये भी तमिलनाडु राज्य में स्थित है। वुडुवुर पक्षी अभ्यारण्य ये भी तमिलनाडु राज्य में स्थित है। वहीं तमिलनाडु राज्य का एक और वेटलैंड कांजीरकुलम पक्षी अभ्यारण्य। वहीं भारत का तिहत्तरवां वेटलैंड है ठाणे क्रीक जो कि महाराष्ट्र राज्य में स्थित है और चौहत्तरवां वेटलैंड है हाइगम वेटलैंड कंजर्वेशन रिजर्व, यह जम्मू एंड कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश राज्य में स्थित है। और भारत का पचहत्तरवां wetland Salbuk wetland conservation reserve है, ये भी जम्मू और कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश राज्य में स्थित है, जिन्हें हाल ही में 13 अगस्त 2022 को रामसर स्थलों की सूची में शामिल किया गया है। तो दोस्तों वर्तमान में भारत के कुल 75 रामसर स्थलों के नाम, वह किस राज्य में स्थित है, उन्हें कब शामिल किया गया था रामसर स्थलों की सूची में, पूरे डिटेल्स में आपको कवर करवाया गया है। साथ ही रामसर स्थल टॉपिक से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं पूरे डिटेल्स में आपको कवर करवाया गया है। यह वीडियो आपको कैसे लगी कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और इस टॉपिक से रिलेटेड जो भी आपके क्वेश्चन है वो भी आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। और ऐसी GK and current affair related videos के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर लें।